जैसे कि आज हम आपको ऐसे टेबलेट के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपके कमर के दर्द को या घुटनों में किसी परकार का दर्द रहता है या जोडों में किसी परकार का दर्द रहता है या फिर आपके पेर के गुटनों में, ये दर्ग काफी दिन से काफी साल से, तीन, चार साल, दो साल से, लगातार बना हुआ है, आपका ये दर्द जाता नहीं है, जैसे साइ्टिका की समस्या आपको है, तो इन सारी समस्याओं में, ये tablet डाक्टर के द्वारा पे स्क्राइब किया जाता है चलिए अब हम आपको इस tablet के बारे में बताते हैं इस tablet का I.U.C. क्या होता है ये tablet इूच कैसे किया जाता है ये tablet और किस परकार की दिक्कत और किस परकार की समस्या घुटनों या हड्डियों से संबंदित कौन-कौन सी समस्याओं में क्या तकलिप, क्या दिक्कत रहता है तब मरीज को डॉक्टर के द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाता है इसका डोज क्या होता है, इसे खाना कैसे होता है, इसे कौन खा सकता है, कौन नहीं खा सकता है, इसका साइड इफेक्ट क्या होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डेटेल से हिंदी में जानकारी देंगे, जैसे कि अगर किसी के जोडों में दर्द लगातार कांटीन और जैसे कि आपने देखा होगा पंजों में अगर आपके चोट लग गया है किसी भी कारण से आपके पंजों के जो उंगलियां हैं उसमरें ये दर्द कांटीनिउग बना रहता है यानि आपके सरीर में कहीं पर जोडों में हड्डियों से संबंद, किसी भी परकार का अगर दर्ध की समस्या रहता है तो इन सारी समस्याओं को यह टबलेट जड़ से ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर किसी के पीट में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है, उठने में बैटने में काफी ज़्यादा दिक्कत होता है, तो इन सारी समस्याओं को ये टबलेट ठीक करने का काम करता है, और जैसे कि इस टबलेट का उपियोग, अगर किसी के बाडी में कही पर किसी भी परकार का चोट लग जाता है, वहाँ पर आपने देखा होगा सूजन की समस्या आ जाता है, तो इस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये टेबलेट दिया जाता है, ये टेबलेट आपके जॉइंट में जो दर्द की समस्या है, अगर आपके बॉडी में कहीं पर joint में किसी भी परकार का सूजन की समस्या है, चोट लगने के कारण या फिर दर्द की समस्या है आपको joint में, तो इन सारी समस्याओं को ये टबलेट ठीक करने का काम करता है, ये टबलेट डॉक्टर के द्वारा काफी ज़्यादा पेस्क्राइब किया जाता है, और जैसे कि इस टबलेट का उपियो, अगर आपके घुटनों में दर्द की समस्या रहता है या फिर चोट लग गया है, उसकी वज़ा से सूजन की समस्या हो जाता है, वहाँ पा लाली पड़ जाता है, और घुटनों में उठने में, बैठने में, चलने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, जैसे कि घुटनों का समस्या एक ऐसी समस्या है, जो आज काल बहुत ज़्यादा देखा गया है, कि जब कोई उठता है या फिर बैठता है तो उस समय उसके गाठों यानि घुटनों में काफी ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है ये दर्द आपको काफी लंबे दिनों से या फिर काफी लंबे समय से या आपका दर्द आपके घुटनों में बना रहता है तो इन सारी समस्याओं को ये टबलेट ठीक करने का काम करता है ये टबलेट डाक्टर के दौरा काफी ज़ादा पेसकराइट किया जाता है और जैसे कि अगर आपके सरीर में, यानि बॉडी में कहीं पर जौइंट पेन की समस्या है तो joint pain से related अगर किसी भी परकार की समस्या है जैसे आपके गाठों में हो गया आपके हाथों में हो गया या आपके पंजों में हो गया पैर के उंगलियों में हो गया आपके गर्दन के साइड में हो गया कहीं पर अगर किसी भी परकार का दर्द की समस्या है joint से related तो इन सारी सम समस्याओं को ये टेबलेट ठीक करने का काम करता है और जैसे कि ये टेबलेट आपके हड्डियों को मजबूत करने का काम करता है अगर हड्डियों में किसी भी परकार का दर्द की समस्या रहता है या फिर हड्डियों में किसी भी कारण से आपको चोट लग जाता है या फिर तो काफी लंबे दिन से काफी लंबे समय से आपके हड़ियों में बना रहता है तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करने का गाम करता है और जैसे कि अगर किसी को साइटका की समस्या रहता है या फिर आपको ने देखा होगा, घुटनों का दर्द एक ऐसा दर्द होता है, जो कांटीन्यू बना रहता है, आप बहुत सारे मेडसीन, बहुत सारे टेबलेट खा लेते हैं, उससे आराम नहीं मिलता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये मेडसीन दिया जाता है, ये मेडसीन joint pain की समस्या को जड़ से ठीक करने का काम करता है, joint pain एक ऐसी समस्या है, जैसे कि आपके घुटनों में अगर joint pain की समस्या है, तो आपके ये उठने में, बैठने में, चलने में, या फिर बहुत जादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, तो इन सारी समस्याओं को ये मेडसी मरीज के दिकता और उसकी समस्या को देखते हुए इस मेटसिंग का डोज इंड धारित करके बताते हैं लेकिन जो एडल्ड में जो इस दवा का डोज होता है डॉक्टर के द्वारा एक टेबलेट सुबा और एक टेबलेट साम को खाना खाने के बाद में खाने के लिए बताया जाता है चलिए हम आपको इस टेबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं जैसे कि इस टेबलेट का कोई भी खास साइड इफेक्ट नहीं देखा गया है बट अगर ये टेबलेट आप लेते हैं दौक्टर या फार्मासिष्ट से आप अपनी दिक्कत और परेसानी बताएं, उसके बाद में दवा लें, कोई भी दवा, कोई भी मेटसीन आप अपनी मर्जी से उपियोग ना करें